कई बार सुना था कि जंगल में मंगल होता है लेकिन ऐसा महसूस तब हुआ जब मैंने मुकुंदरा देखा मैं सोस्ता था कि सिर्फ इंसान ही मेल मिलाब जानते होंगे लेकिन मैंने यहां के हैंगिंग ब्रिज को 14 नैशनल हाइवे से मिलाते देखा मैंने सुना था कि वादियां बहुत व्यांगम होती हैं लेकिन मैं तब हैराम रह गया जब मैंने गरडिया महादेव को इतने खरीब से देखा मैंने देखा कि जबाहर सागर डैम बाहें खोल कर चंबल के पाने को खुद में समेर के न चाहता है मैंने देखा कभी खौफ का नाम रही ये चंबल घाटियां आज खुबसूरती का पैगाम दे रही हैं मैंने देखा कि कैसे चंबल और एरो नदी मिलकर टाइटेनिक सा सुन्दर आईलैंड बना रही हैं मैंने देखा कि जावरा टापू पर जल का राजा बेखौफ होकर अपनी बादिशाहत पर इतराता है मैंने देखा कि सेलजर की ये खामोश गाटियां कैसे टाइगर की दार से गूंज उठती हैं मैंने देखा कि व्यू पॉइंट के नजारों में खुद्रत की नेमत कितनी खुबसूरत नजर आती है ना जाने कितनी बार मिरा मन इन अंदेखे जंगलों को निहारते ही रह गया ना जाने कितनी ही बार मिरा मन इन निरीह जानवरों पर ठहर सा गया बारोली के इस खंडित मंदिर की खुबसूरत इस्थापत्य करा ने मुझे अपना मुरीद बना लिया पत्रीले रास्तों से गुजर कर जब मैं प्राचिन रावठा महल पहुँचा तो इसके गौरों मई अतीच में खो गया यहां के तालावों में जानवर साल भर पानी में अटखेलियों का लुथ फुटाते हैं सावन भादू डैम के इस खुले पन में सैकड़ों परिंदे दूर देशों से छुट्टिया मनाने आते हैं मैंने यहां वो ग्रास लैंड भी देखी जिसे देश की लॉर्जस्ट ग्रास लैंड होने का खोद पर जरा भी गुमा नहीं था बिना ने हुवाले गागरोन फोर्ड की भव्यता देख कर लगा मानों खूपसूर्ती का कोई रूप होता तो शायद वो कुछ ऐसी ही दिखती इसलिए आहू और काली संध नदी इसे अपने चल से इतना सज़दा करती होंगे मुकुंदरा में मैंने चंबल देखी और जंगल देखा कुदरत देखी तो करिश्मा भी देखा हर यारी देखी तो पत्य जड़ भी देखा यहाँ जंगल देखा और जीवन भी देखा जैसा मुकुंदरा मैंने देखा क्या आप भी देखना चाहेंगे वैसा वेल्कम तो देखा मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व नेचर अलोंग विद अड्वेंचर अज़्ट झालोंग झाल झाल